Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास नाइन्थ English की poem the lake Isle Of Innisfair. इस पोएम के पोएट कौन है? विलियम बटलर यीट्स। इन्हें डब्ल्यू बी यीट्स भी बोला जाता है। एंड इस पोएम में हम एक जगह के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसका नाम क्या है? इनिसफेयर। ठीक है, ये जो इनिसफेयर जगह है यहाँ पे पोएट अपने बचपन में रहा करते थे। काफ़ी समय पोएट के बचपन का इनिसफेयर में निकला था और जब वो बड़े हो चुके हैं वो कहाँ रहते हैं? एक शहर में रहते हैं। एंड अब उनको इनिसफेयर की बहुत याद आ रही है। वो फिर से जाके इनिसफेयर में जो है सेटल होना चाहते हैं। वो कहते हैं कि इनिसफेयर में बहुत पीस और ट्रैंक्विलिटी थी, मतलब कि वो शहर में रहते हैं अब और इनिसफेयर जो है वो नेचर के पास की जगह थी, वहाँ पे जो है बहुत शांति थी। तो वो क्या चाहते हैं कि वो अपनी सिटी की जो मंडेन लाइफ है उसे छोड़ के फिर से जाके इनिसफेयर में सेटल हो जाए। और वही जो उनकी मन की इच्छा है ना कि मैं इनिसफेयर में जाके सेटल हो जाऊँ, उसी को उन्होंने ये जो पोएम है उसमें बताया है हमें। So let us see the poem.
Okay, so let detail
Let us start the poem. I will arise and go now and go to Innisfair. तो पोएट फर्स्ट लाइन में क्या बोल रहे हैं? I will arise. Arise मतलब गेट अप होता है। मैं अब उठूंगा और मैं चला जाऊंगा कहाँ? इनिसफेयर। पोएट फर्स्ट लाइन में हमें कहते हैं I will arise and go now to Innisfair. Innisfair हमें पता है वो जगह जहाँ पोएट बचपन में रहा करते थे, वो एक नेचर से भरी हुई जगह है जहाँ पे लेक है पास में, कौन सी लेक है? लेक आइल। तो इसलिए पोएट चाहते हैं कि मैं ये सिटी के लाइफ छोड़ के फिर से इनिसफेयर चला जाऊं। तो पोएट फर्स्ट लाइन में क्या बोलते हैं? I will arise and go now and go to Innisfair and a small cabin build there of clay and wattles made. और क्या कहते हैं? वहाँ जाऊंगा मैं और अपने लिए क्या बनाऊंगा? एक स्मॉल सा केबिन बनाऊंगा। केबिन क्या होता है? लकड़ियों का घर। कभी मूवीज़ देखिए, हॉरर मूवीज़ में तो यूजुअली दिखाते हैं वो लकड़ी का बना हुआ घर जंगल वाले एरिया में। एग्जैक्टली वैसा ही केबिन जो है, जो हमारे पोएट है वो बनाना चाहते हैं। And a small cabin build there of clay and wattles. किससे बनाएंगे? क्ले से बनाएंगे। क्ले आप सबको पता है मिट्टी जैसी होती है क्ले। एंड वॉटल्स क्या होती है? ये फेंस देखिए, फोटो मैंने लगाई है, आप देख सकते हो, जैसे बास्केट बनती है, जैसे वो जो फेंस होती है लकड़ी की, उससे जो है मैं अपना केबिन बनाऊंगा और मैं चाहता हूँ मैं इनिसफेयर में चला जाऊँ।
अब आगे
पोएट क्या कहते हैं? Nine bean rows will I have there, a hive for the honey bee and live alone in the bee loud glade. अब पोएट क्या कह रहे हैं? वहाँ पे पहले मैं अपना घर बनाऊंगा, उसके बाद nine bean rows will I have there. तो भाई अब पोएट वहाँ रहेंगे, घर बना ले तो खाने के लिए भी तो कुछ चाहिए। तो कहते हैं मैं खुद से फार्मिंग करूँगा वहाँ पे, नाइन बीस की ऐसे नौ क्यारियाँ लगाऊंगा। क्यारियाँ आपको पता है जहाँ पे अलग अलग जो ऐसे जो किसान है वो खोद देते हैं, आप फोटो देखो यहाँ पे, और वहाँ पे जो है प्लांटेशन कर देते हैं, क्रॉप्स लगा देते हैं। तो कह रहे हैं मैं नाइन बीन की रोज़ लगाऊंगा, नौ रो लगाऊंगा अलग अलग बीन्स की, जिससे मैं अपना जो खाना है खुद उगा के खाऊंगा। And a hive for the honey bee, और एक छत्ता भी लगाऊंगा किसके लिए? हनी बी के लिए। हनी बी का हाइव होता है ना, पता है आपको, बचपन में हमने पढ़ा था हनी बी कहाँ रहती है? हाइव। हाइव क्या होता है? छत्ता। और एक छत्ता भी लगाऊंगा किसके लिए? हनी बी के लिए। तो you can see here and live alone in the bee in the bee loud glade.
and live alone loud.
अब यहाँ पे ग्लेड मतलब क्या है? किसी भी ओपन स्पेस को जो है ग्लेड कहते हैं। तो पोएट चाहते क्या, वो नेचर में ही तो जाके रहना चाहते हैं, फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पे अपना छोटा सा केबिन बनाएंगे और उस ओपन स्पेस में यानी कि उस ग्लेड में जाके जो है वहाँ पे आराम से रहेंगे। और बी लाउड मतलब कि वहाँ पे उन्होंने छत्ता भी लगने दिया ना मधुमक्खियों का, तो आराम से वहाँ रहेंगे, फार्मिंग भी वही करेंगे और आराम से रोज़ बैठ के जो है मधुमक्खियों की जो वो आवाज़ है उनको सुनेंगे। कई लोगों को जो मधुमक्खियों की जो बी बस करती है वो सुनना अच्छा लगता है, तो पोएट भी उन्हीं में से एक है। पोएट क्या कह रहे हैं, मैं इनिसफेयर जाऊँगा, मैं अपना केबिन बनाऊँगा, किससे, क्ले से और वाटल से, और वहाँ पे नाइन बीन रोज़ लगाऊँगा और फाइनली जो है इनिसफेयर में जाके सेटल हो जाऊँगा। अब आगे पोएट क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, and I shall have some peace there as peace come dropping slow, dropping from the veils of the morning to where the cricket sings.
आगे पोएट
अब ये जो दोनों लाइन है इन्हें समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पोएट क्या कह रहे हैं, and I shall have some peace there, जब मैं वहाँ जाके सेटल हो जाऊँगा ना इनिसफेयर में अपना घर बना के और वो छत्ता बनाने दूंगा मधुमक्खियों को और अपना खाने का भी इंतजाम कर लूँगा, फिर मेरे को वहाँ बहुत शांति मिलने वाली है। और साथ ही के साथ पोएट क्या कहते हैं, शांति मुझे कैसे मिलेगी, धीरे धीरे शांति मुझे मिलेगी, जैसे कि dropping from the veils of the morning to where the cricket sings, जैसे कि जो सुबह है, ऐसे आपने देखा है सुबह का टाइम कैसे होता है, कभी आप सुबह चार बजे उठोगे अंधेरा होता है और धीरे धीरे जो सुबह होती है धीरे धीरे होती है, तो उस चीज़ को जो अपना जो डॉन से लेके जो हमारा सूरज निकलने तक का जो समय होता है उसको पोएट ने कैसे एक्सप्लेन करा है, dropping from the veils of the morning. Veil क्या होती है, आपने कभी क्रिश्चियन ब्राइड्स देखी हैं, जैसे कि वो अपने सर पे उनके वेल लगी होती है, वाइट कलर का उनका गाउन होता है, यहाँ फोटो देखो वेल होती है लड़कियों की, वो वेल होती है पीछे घूंघट टाइप का, हमारे यहाँ तो इंडियंस में यूँ घूंघट डाल लेते हैं, बट क्रिश्चियन ब्राइड्स की वेल होती है जो छोटे छोटे बच्चे यूँ पकड़ के ला रहे होते हैं। तो पोएट क्या कह रहे हैं, जैसे सुबह धीरे धीरे होती है, जो मॉर्निंग का प्रोसेस है उसको पोएट ने, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, अगर आपने पोएट का लिटरल मीनिंग नहीं समझा, जल्दीबाजी में समझ लिया उसका फ़ायदा नहीं है, तो अच्छे से टाइम लेके पोएम को समझो। तो पोएट क्या कह रहे हैं, जैसे सुबह होती है ना धीरे धीरे, सुबह चार बजे डॉन होती है, अंधेरा होता है, और धीरे धीरे जैसे लड़की की वेल आती है ऐसे यूँ पीछे से चलती हुई, वैसे ही सुबह होती है, वैसे ही मुझे शांति मिलेगी धीरे धीरे। पोएट अपने शांति मिलने के प्रोसेस को एक दुल्हन जो होती है क्रिश्चियन की, जैसे उसकी वेल आती है उससे कंपेयर कर रहे हैं कि जैसे जब रात को अंधेरा होता है और धीरे धीरे सुबह होती है, वैसे ही जब मैं वहाँ इनिसफेयर में जाके सेटल हूँगा तो मुझे धीरे धीरे शांति मिलनी शुरू हो जाएगी। क्या बोला पोएट ने, dropping from the veils of the morning to where the cricket sings. क्या पहले अंधेरा हो रखा होता है और फिर धीरे धीरे सुबह होती है और सुबह होते ही क्रिकेट जो है सिंग करना शुरू कर देता है। क्रिकेट क्या होता है, एक टाइप का कीड़ा होता है जो, अ, थोड़ी सी अपनी आवाज़ निकालता है तो बोलना शुरू कर देता है।
सुबह के टाइम पोएट क्या
वैसे ही मुझे पीस मिलेगी इनिसफेयर में जाके, जैसे धीरे धीरे सुबह होती है, अंधेरा होता है, पहले चार बजते हैं, पाँच बजते हैं, छः बजे तक पूरा सूरज निकल आता है, वैसे ही धीरे धीरे जब मैं इनिसफेयर में जाकर सेटल होऊंगा तो मुझे शांति मिलेगी। अब पोएट आगे क्या बोलते हैं, there midnights all a glimmer and noon a purple glow and evening full of linnet swing. Poet क्या है, इनिसफेयर ऐसी वैसी जगह नहीं है, वहाँ की जो मिडनाइट है ऑल ग्लिमर है। अब वो क्यों है, देखो इनिसफेयर क्या है, एक जगह नेचर से जुड़ी हुई, वहाँ पे पास में एक इतनी अच्छी लेक है, कौन सी, लेक आइल। तो वहाँ पे क्या है, सिटी नहीं है, शहरों में बादल आ जाते हैं, इतना पॉल्यूशन है, इतने लोगों के घरों की लाइट जल रही होती है, हमें टिमटिमाते हुए तारे नहीं दिखते हैं। बट जो लेक ऑफ इले इनिसफेयर वाली जो जगह जहाँ पोएट जाना चाहते हैं, वहाँ पे क्या कहना है, the midnights all are glimmer, क्यों बोला है पोएट ने मिडनाइट ग्लिमर है? क्योंकि रात को वहाँ पे उन्हें सारे तारे दिखेंगे। And noon a purple glow. अगर आप कहीं गांव में जाओगे तो वहाँ के आप रात की जो आसमान देखोगे आप हैरान हो जाओगे देख के, सारे तारे हमें दिखते हैं। हमें अपने यहाँ पे सारे तारे नहीं दिखते, हमें तो लाइट से तारे थक जाते। तो पोएट क्या कह रहे हैं? और the midnight all a glimmer there and the noon a purple glow. और जो गांव की ऐसे ही जो नेचर के पास वाली जगह होती है वहाँ पे जब हम दोपहर में सूरज को भी देखते हैं तो पॉल्यूशन नहीं होता है, तो वहाँ पे भी सूरज के पास में एक पर्पल सा ग्लो दिखता है और उस सब सीन को जो पोएट है इंजॉय करेंगे। An evening full of linnets wing. तो रात को तारे देखेंगे, दिन में सूरज देखेंगे और शाम के टाइम में लिनेट एक बहुत सुंदर चिड़िया होती है, उसके पर बहुत सुंदर होते हैं, उसको देखेंगे। तो ये वाला स्टैंजा आपको समझ में आ गया। यहाँ पोएट ने लिटरली समझाया है कि इनिसफेयर कितनी अच्छी जगह है। ठीक है, अब पोएट आगे क्या कहते हैं? I will arise and go now for always night and day. अब पोएट क्या कह रहे हैं? अब तो भाई मैं चला ही जाऊंगा, अब मैं चला ही जाऊंगा for always night and day. Night and day मतलब हमेशा हमेशा के लिए, नाइट एंड डे मतलब क्या? Every time. I will arise, I will get up, मैं खड़ा होऊंगा और अपनी टिकट कटाऊंगा और इनिसफेयर चला जाऊंगा फॉर ऑलवेज। अब आगे पोएट क्या कहते हैं? अब आगे जो पोएट हैं हमें अपनी लॉन्गिंग और ज़्यादा दिखा रहे हैं कि उनका कितना मन है इनिसफेयर में वापस जाने का, उस नेचर की गोद में जाने का उनका कितना मन है। उन्होंने कैसे एक्सप्लेन करा हमें? I hear the lake water lapping with low sounds by the shore while I stand on the roadway और ऑन the pavements. तो पोएट कह रहे हैं कि जब मैं किसी रोडवे पे खड़ा होता हूँ, यानी कि सड़क के किनारे खड़ा होता हूँ, या पेवमेंट जो हम लोगों के चलने की जगह बनी होती है ना, जैसे जेब्रा क्रॉसिंग होती है, तो पेवमेंट्स बने होते हैं लोगों के चलने के लिए और एक साइड गाड़ियों की जगह होती है। तो जब मैं किसी पेवमेंट पे चल रहा होता हूँ या रोडवे या किसी किनारे पे, सड़क के किनारे पे खड़ा भी होता हूँ, तो मेरे कानों में आवाज़ किसकी आती है? मेरे कानों में जो है लेक वाटर के लैप होने की आवाज़ आती है जो शोर पे चल रही होती है। तो पोएट खड़े तो है रोड के किनारे, बट उन्हें जो है आवाज़ कानों में किसकी आती है? कभी आपने लेक देखी है? लेक पे कई बार ना ऐसा ये शोर बना होता है, ऐसा ये जगह बनी होती है, यहाँ लोग खड़े हो जाते हैं और जो पानी की छप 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 आवाज़ होती है वो सुनते हैं और बहुत पीसफुल लगता है वो। नैनीताल गए हो, वहाँ लेक देखते कितना पीसफुल लगता है हमारे को। तो वही चीज़ पोएट कह रहे हैं कि मैं खड़ा तो यहाँ सड़क पे होता हूँ अपने जहाँ वो रहते हैं वहाँ की, बट मेरे कानों में आवाज़ किसकी आती है? वो जो लेक की छप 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 आवाज़ होती है पानी की जो शोर पे आती है, वो मेरे कानों में पड़ती है। तो पोएट जो है फिजिकली तो किसी शहर की सड़क पे खड़े होते हैं, बट मेंटली और स्पिरिचुअली जो है पोएट ऐसे जो है लेक ऑफ इनिसफेयर पे ही खड़े होते हैं। उनके मन ऐसा करता है कि मैं जो वो है मेरे कानों में आवाज़ किसकी चल रही है, लेक की। तो ये अब आपको समझ में आएगा। I hear it in deep heart's core, मुझे जो मेरा दिल का जो कोर हिस्सा है वहाँ से उसकी आवाज़ आती है। अब पोएट को आवाज़ क्यों थी? क्योंकि गाइज उनका बचपन जो है उसी जगह में बीता है, तो पोएट को बार बार lake Isle Of Innisfair वहाँ जाके सेटल होने का मन करता है। तो विद this आपकी ये पोएम कंप्लीट हो गई है। इस पोएम के पोएटिक डिवाइसेस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और जो पिन्ड कमेंट है उसमें पिन कर रखे हैं, आप उसके नोट्स बना लेना, बहुत ईजी है। And with this I am ending this video. So bye bye, take care, best of luck. मैंने CLASS 9 का फुल सिलेबस पढ़ा रखा है, all the poems, all the chapters are there, S S T and science is there. So आप 9th में हो, 9th का time table is given, description box को अच्छे से चेक करो। अगर आपको नोट्स चाहिए तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी गिवन है जहाँ पे मैंने सारे नोट्स अपलोड कर रखे हैं। So go and access all the study material and all the study videos from my channel.
Bye bye, take care, don't forget to share this video with all your classmates. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो शेयर this video, and अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो do subscribe to this channel. तो bye bye, take care and I will meet you in the next video.